अब इसे बोलते हैं ना असली ग्रैंड स्केल। तो करंटली kalki 2898 AD का तगड़ा Promotion चल रहा है और ये बताने की भी जरूरत नहीं है कि मूवी के लिए पब्लिक कितनी ज्यादा एक्साइटेड है, जिसका एक बड़ा क्रेडिट nag ashwin को देना चाहिए क्योंकि रिसेंटली अपने prelude of kalki 2898 AD episode 1 and world of kalki 2898 AD episode 2, जिसमें क्लियरली nag ashwin का vision दिख रहा है कि किस तरह से उन्होंने kalki सिनेमैटिक यूनिवर्स को इमेजिन किया है, जहां बेसिकली उनका ये कहना है कि बचपन में कैसे उन्होंने Mahabharat, Ramayan, जिसमें त्रेता युग, सतयुग, द्वापर युग, कलयुग की कहानियां सुनी है, जहां हर युग में कैसे भगवान विष्णु जी के अलग-अलग अवतार होते हैं और वो किस तरह से बुराई का अंत करते हैं, जिसमें वो kalki 2898 AD को काइंड ऑफ Mahabharat का सीक्वल कह रहे हैं, which will be explain what happened afterwards the Mahabharat, what happened the seven Chiranjeevis, where are they gone, what will be the story of भगवान kalki and how he will be appear. जिसमें समझने वाली ये चीज दिखती है कि इस बंदे का एक vision है, एक conviction है to the story that he really wanted to portray to the audience properly. जिसमें मुझे स्पेशली यही बात बहुत अच्छी लगती है किसी भी मेकर की जो अपने यूनिवर्स को खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं और उन्हें पता है कि इस यूनिवर्स में जो छोटी-छोटी माइनर माइनर डिटेल्स है वो कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी स्टोरी को स्टैब्लिश करने के लिए अच्छे से। और ये जेन्युइनली कोई तभी कर पाएगा जब उसे पता है कि वो क्या कर रहा है। और स्पेशली ऐसे हमारे हिस्टोरिकल टॉपिक्स के लिए किसी भी इंसान को डीपली रिसर्च करना होगा, क्योंकि वो जो दिखा रहा है, जो दर्शा रहा है, वो शायद से किसी के इमोशंस को भी हर्ट कर सकता है। तो उस हिसाब से उन्होंने अपनी रिसर्च की है और वो क्लियरली इसमें दिखता है। जहां एपिसोड 1 और 2 में हमें कुछ कमाल के नए फ्रेम्स देखने मिलते हैं and they look absolutely good, जहां ये काइंड ऑफ स्टिल फ्रेम्स है लेकिन मूवी में ये एक वीडियो की तरह चलेगा and if they succeed in terms of showing those visuals more realistically तो मजा आ जाएगा यार। जिसमें एपिसोड 2 में उन्होंने ये भी मेंशन किया कि मूवी की कहानी मोस्टली 3 जगहों पे टेक प्लेस करेगी। First that obviously Kashi, the first and the last place of the earth, जहां हमारा भैरवा भी है, एंड then complex जहां मोस्टली कहानी आगे प्रोग्रेस करेगी, और एट लास्ट शंभाला जहां पे मोस्टली मूवी का जो क्लाइमैक्स होगा वो टेक प्लेस करेगा। क्योंकि अगर कुछ इंटरनेट थ्योरीज की मानी जाए तो मूवी की कहानी का जो क्लाइमैक्स है वो शंभाला में ही टेक प्लेस करेगा, जहां हमें ट्रेलर में भी कुछ उसके ग्लिम्सेस देखने मिल चुके थे और वहीं पे मूवी के एंड होते होते भगवान kalki का भी जन्म होगा। जहां पे भाई इतना सब देखने और सुनने के बाद ना I really can't wait to watch this movie. बाकी ये मेरे ओपिनियंस थे, तुम अपनी बताओ एंड सब्सक्राइब।